इस समय हम दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में मौजूद है और मेडिकल सुपरिटेंडेंट सर हमारे साथ मौजूद है बी एल शेरवाल साहब। सर, आज स्वास्थ्य मंत्री, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री का भी दौरा हुआ, किस तरीके की तैयारियाँ सफदरजंग ने कर ली हैं B B F point seven के लिए?
देखिए, ऐसा है कि जो सफदरजंग हॉस्पिटल है वो ऑलरेडी कोविड फैसिलिटी है और हम यहाँ पिछले दो ढाई साल से कोविड के पेशेंट्स का इलाज बाखूबी कर रहे हैं। अभी ये जो मेक शिफ्ट हॉस्पिटल है इसके अंदर हमने सभी चीज़ें एक जगह पे इकट्ठी की हैं और उससे कारण ये होगा कि मरीज़ों को बेसिकली कोई असुविधा ना हो, मरीज़ एक जगह पर ही आएँ और वहीं पर ही सभी चीज़ें उनके लिए, चाहे वो जांच करना हो, चाहे टेस्ट सैंपल लेना हो और चाहे उसका टेस्ट होना हो या ऑक्सीजन लगाना हो या वेंटिलेटर बेड हो, सभी इसी फैसिलिटी के अंदर हमने क्रिएट की है और मरीज़ों को मुझे लगता है कि काफ़ी सुविधाजनक फैसिलिटीज़ मिलेगी।
सुविधाजनक फैसिलिटीज़, लेकिन बी एफ पॉइंट सेवन जो वेरिएंट है, अगर आपके तौर पर उसको देखें तो पहले के जो ओमिक्रॉन के स्ट्रेन्स थे उससे कितना खतरनाक उसको देखें, क्योंकि इंडिया के पर्सपेक्टिव में माना जा रहा है कि ये स्ट्रेन उतना खतरनाक नहीं होगा, तो आपकी क्या इस पे एनालिसिस है?
नहीं, देखिए, हम लोग एक्चुअली आपको याद होगा 2020 अप्रैल में, इक्कीस अप्रैल में, क्योंकि काफ़ी अच्छी तरह से जो है ना हमने डेल्टा के टाइम पे जो काम किया, आ, वो काफ़ी लीथल स्टेट टॉक्सिक वो मानते हैं जो है ना उसको टॉक्सिसिटी और मॉर्टेलिटी बहुत ज़्यादा थी और उसके बाद जो है ना काफ़ी अच्छी तरीके से हिंदुस्तान ने उसको निपटे हैं उससे। हालांकि कुछ कंसर्न रहे ज़रूर हैं, चाहे वो ऑक्सीजन का हो या नंबर ऑफ बेड्स का हो, लेकिन मुझे लगता है उसके कारण जो है हमने अपने आप को तैयार किया है। ऑक्सीजन की जो सप्लाई है या ऑक्सीजन जो पीएसए प्लांट्स का लगाना हो या नंबर ऑफ बेड बढ़ाना हो, मुझे लगता है काफ़ी अच्छी तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर की एक्सपेंशन हुई है और अब जो है ना हम पूरी तरह से उसके लिए तैयार हैं अगर कुछ इस तरह का नंबर ऑफ़ केसेस बढ़ते हैं तो।
दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल के मेडिकल सुपरिटेंडेंट बी एल शेरवाल, इन, इन्होंने साफ तौर पर इस बात को रेखांकित किया और दर्शकों को बताया भी कि जो B B F point seven का वेरिएंट है वो ज़्यादा ख़तरनाक और ज़्यादा असरदार तो नहीं है, लेकिन इसके लिए हमें पहले से ही सतर्क हो जाना चाहिए, क्योंकि जो चाइना में इसका प्रकोप है वो देखने को मिल रहा है और उससे भारत जो है वो भी सतर्क होता दिखाई दे रहा है। सफदरजंग अस्पताल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर तमाम जो मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं अब वो ए वन की कैटेगरी में जाती हुई दिखाई दे रही हैं और यही आ, मसला था कि यहाँ पे अब देखिए तमाम तरीके के कोविड सेंटर बनाए गए हैं। कैमरा पर्सन आकाश के साथ अमृत प्रकाश, Bharat Express, दिल्ली।